तो आज हम वेन्यू के फेस्टिफ्ट वेरियंट वेन्यू यस के सामने है जो कि पेट्रोल वेरियंट है 2023 with RDE इंजन जैसे के आप देख सकते हो यह वाला जो कलर है मलबेरी रेड है तो अभी मैं जो बताने वाला हूँ कि अगर आप वेन्यू के वेरियंट में सेकेंड बेस यह वेरियंट जो कि यह वाला है या फिर मिड वेरियंट यह ओप्शनल लेते हैं तो कौन सा वैल्यू फोर मनी रहेगा और आप कौन सा लेना चाहेंगे जैसे कि मैं बता दूँ वेन्यू यस का एक शोरूम प्राइज है हुबली करना डगा में 8,89,900 रुपीज जो कि वही यस ओप्शनल आपको 9,72,600 रुपीज तो कि अर्मोस्ट आपको 82,700 रुपीज का फरक आ रहा है यस और यस ओप्शनल पे यक शोरूम तो वही अभी मैं बताऊंगा कि अगर आप यस लेते हो तो यस ओप्शनल में आपको क्या एक्स्ट्रा अड़ेड मिलेगा कंपेरिंग यस मॉडल तो चलिए देखते हैं फ्रेंट से कुछ इस तरीके का आपको वेन्यू यस में फ्रेंट ग्रिल रहेगा विथ यूंडाय लोगो यहाँ पर कुछ इस तरीके का स्किट प्लेट्स फ्रेंट की तरफ वेन्यू यस में आपको हैलोजन हेड्लैंप मिलते हैं तो यह एक डिफरेंस हो गया है आपको वेन्यू येस के अंदर जो कि येस ऑप्शनल में आपको प्रोजेक्टर हेड्लाम मिलते हैं जो कि उसका वीडियो में बना के दालूँगा नेक्स्ट वेन्यू येस आपको कुछ इस तरी की की फ्लिप की के साथ आती है प्रेंट में आपको एक डिफरेंस देखने के लिए मिल सकता है हेड्लैंप जो कि हैलोजन है येस वेन्यूट में वह साइड की तरफ देख लेते हैं वही सेम लुक रहेगा येस ऑप्शनल एंड येस में यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आर फिफ्टीन टायर मिलते ह है कुछ इस तरीक के विल कैप के साथ जो कि सेम रहेंगे और आप यहाँ देख सकते हो यहाँ पर इंडिकेटर जो रहेंगे फेंडर पर रहेंगे येस वेरेंट पर जबकि येस ऑप्शनल में आपको ओवार्वार येम पर आएंगे और ये मैनॉल रहेंगे दोनों में मैन सब्सक्राइब रहेंगे तो सेम कुछ इसी तरीके का आपको बॉडि कलर डोर हैंडल मिलेंगे येस अंडियस ऑप्शनल में और पीच्छी से देखते हैं यहाँ पर आपको रूफ रेल मिलते हैं येस वेरेंट में शार्पन एंटेना विट हाई मांटेट स्टॉप लैंप और दिपागर और यहाँ पर आपको डैल लयम्प मिलते हैं जो की रूफ लेक्ट नहीं होते हैं येस वेरेंट में अर्न नहीं होते हैं ये छिल welector है ये ओन नहीं होते हैं यहाँ पर हेंदाई का लोगो और यहाँ पर आपको परेट्स कीड़ प्लेट्स में आपको कोई पर्किंस ति पुट्स फोका数 का यहां कुछ इस तरीके का और यहां पर कोई पार्सल ट्रेने मिलता कंपनी से ही आपको अलग से लगवाना पड़ता है और यहां पर बूट लैंप में नहीं आता और वेन्यू यहां पीछे से कुछ इस तरीकी की दिखती है आपको देखने में चलिए ड्राइवर सीट की तरफ देखते हैं ड्राइवर सीट में आपको यहां पर पूर पावर विंडोस कंट्रोल का ओप्शन मिलता है और अलेक्टिकल अजेस्टेबल जैसे की माहने कहा था यहां पर यहां पर आपको स्पीकर्स और कुछ इस तरीके का आपको इंटियर देखने के लिए मिलेगा ड्योल टोन और यहां पर एक और यह वेन्ट में आपको कुछ इस तरीकी की सीट मिलती है और यह हाइट एजिस्टेबल नहीं रहेगी जो कि यह सॉप्शनल में आपक है टिल्ट अजेस्टेबल के और यह की स्टार्टर है कि इस तरीका क्लैसर देखने के लिए मिलेगा जैसे कि आप देख सकते हैं डीजिल क्लैसर है यहाँअ यहाँ पर आपको एट इंच का टैम्स्क्रीन डिस्प्लै तो चलिए रेर सीट की तरफ चलते हैं यहाँ पर शेकल के सभूआ मिलेगे आपको पर решire देखने के लिए मिलेगा से यहांपे कुछ इस तरीकिए दिखती है पीछे से कि यह फेरियंट कुछ इस तरीकिया रहता वीच में आपको बीच बीच में आपको वेन्यू यस और रॉप्छनल के बारे में भी बता रहा था कि यह वेन्यू अप्शनल में और एक्स्ट्रा क्या आएगा उसका वीडियो मैं बनाओं वेन्यू यह सेंड यह से आप्शनल से